लूग अभरण कैसे हैं आप तो आज जो हम पढ़ेंगे हिंदी शिक्षन का हम पढ़ रहे हैं इसकी गद्ये शिक्षन की बिधाय जिन सबसे पहले समझते हैं कि जीवनी क्या होती है, जीवनी क्या है कि जीवनी क्या होती है, जिसने घंदी गद्य सहायतियों के बिकास में महत्यपूर्य योगदान दिया है, और सांस्कृतिक साहित्य में जीवन के लिए जीवन चरित्तर मध्ययुग में चरित्तर तथा अंग्रेजी में इसको बायग्राफिका फ्योग हुआ है व्यक्ति विशेश की जीवन पर जब साहित्यक शैली में स्वयम समंदित व्यक्ति द्वारा नौल लिखा जाकर किसी अन्य व्यक्ति द्वारा लिखा जाता है तो उसे जीवनी कहते हैं अर्थात किसी व्यक्ति विशेश के व्यक्तित्तों का निरूपन करने वाली रचना को जीवनी कहते हैं और यहां पर जीवनी सहायतियों में एक स्तंतर विद्या के रूप में अपने चरित्र नाइक के अंतर और बहे उसके जीवन समंदी घटनों परस्थितियों व्यक्तियों का उसके गुंदोश का महां व्यक्तियों बनने में उसके जीवन को भिकास गती तथा विकास गति का तथा उसके जीवर के परभाव का कलात्मक, रोचक, सजीव, तटस्त, चित्रा यहाँ पे होता है तो अब चलते हैं कि इसकी जो परिभाशा के बारे में समझते हैं तो यहाँ पे अलग-लग बिद्वानों ने परिभाशा दी है तो सबसे पहले समझते हैं कि पास्चातिय पिद्वानों दारा जॉनसन के अनुसार कि जीवनी कार का लक्षय जीवन की उन गटना और क्रिया कलापों का रंजन, रंजक वरनन करना होता है जो व्यक्ति विशेश की बड़ी से बड़ी महानता से लेकर छोटी से छोटी बातों तक समंदित होती है और यहाँ पे शिपले के अनुसार जीवनी किसी व्यक्ति विशेश की जीवन गटनाओं का विवरन है और यहाँ पे अब आता है भारतियों बिद्वानों द्वारा परिभाशा है तो यहाँ पे सबसे पहले है भारतियों बिद्वानों में से बनारसिदास चत्रवेदी के अनुसार वही जीवन चरित्र सफलता पुरुवक लिखा हुआ कहा जा सकता है जो चरित्र नायब को जिय प्रसंगों के उप्योग की प्रकृति के आधार पर जीवनी के विद्वानों ने दो भागों में इस तो व्यक्ति के इतिहास को व्यक्तित्यों की कथा के रूप में प्रस्तुत करती हैं। इसको विभाजित किया है सबसे पहले शुद्जीवनी और दूसा है अशुद्जीवनी जो शुद्जीवनी वह उता है जिसमें कर्पना के लिए कोई भी आकाश नहीं रहता है तथा वास्तिविक्ता का लेश मातर भी दुराओ नहों हो और चरित्रनाय के संपुन जीवन को उसके गुणदोश, पाप, पुन्य, तथामानिव, दुर्बलता के साथ चित्रित किया गया हो अब चुद्जीवनी अशुद्जीवनी वह होती है जिसमें वास्तिविक्ता पर परदा डालकर चरित्र को गड़कर उपस्थित किया जाता है इस तरह कि जीवनी में कर्पना का अत्यदिक प्रियोग होता है ऐसी जीवनी में केवच चरित्रनाय का गुणगान ही रहता है तो यह क्या था इसके परकार अगर हम समझेंगे कि बिश्य की अधार पर जीवनी को बिदवानों ने 5 वर्गों में भी भाजित किया है बिश्य की अधार पर जीवनी यहाँ प राजनितिक चरित्तर चौता है सहितिक चरित्तर पांचो है विदेशी और अन्य चरित्तर अब आता है विश्य के अधार पर भी जीवनी को दो भागों में भी भाजित किया गया है और वो दो भाग कौन से है प्रवंधात्मक जीवनी और निवंधात्मक जीवनी तो ये क्या तत्व, तो इसमें जू जीवनी के तत्व इस परकार है, सबसे पहले है कि यथा तत्थ जीवन, पहला जो पोइंट है वो है यथा तत्थ जीवन, इसमें क्या होता है कि पुर परकाशित लेख, संसमर्ण या पुस्त के, दूसरा होता है कि उन व्यक्तियों के से संपर्ग जिनका चरितर नायक से किसी भी परकार का कोई भी समन रहा हो तीसरा चरितर नायक द्वारा लिखित पत्तर रचना या डायरी और उन स्थानों का प्रह्मन जिवनिकार को करना हो पड़ता है जांचरित्र नायक ने अपना जीवन बैतीत किया हो तो अब यह क्या था यह था तथ्य अब दूसरा थे है तटस्थता यह जीवनिकार के मन में चरित्र नायक के प्रती एक प्रकार का शद्धाबा होता है और बहुत बार इसी शद्धाबाओ के कारण वह जीवनि लिखता है लेकिन किसी भी रचनकार को प्रेणा भले ही प्रिजन के द्वारा दोरान उसे ततस्त ही रहना पड़ता है या रहना होगा और उसके लिए आउशेक होता है कि वो अपने चरित्र नाय की अच्छायों को जुरूरत से ज़्यादा चित्रित न करे और नो ही उसकी बुरायों पर परदा डाले तीसरा होता परिवेश तो चर वो तो सादनों संगठनों का सुक्षम द्रिष्टी से द्रिष्टि पात करना ही जीवनी का परदान अईश होता है जीवनीकार को अपने विश्यों का ही ज्यान नहीं होना चे बरतियों उसके वाता वण वगटनाओं की सामाजिक प्रिष्ट भूमी का सम्मेक वो परने अभिकास कर पाएगा तो यह क्या सेकिंड परिवेश था थार्ड परिवेश था और फोर्थ है महत्व मनिश्य का कोई भी कारियो निश्पर योजन नहीं होता है जीवनी लेखन भी रचनाकार का उदेश्य प्रयास नहीं है यह कारण है कि जब कोई लेखक किसी व्यक्ति की जीवनी लिखता है तो वह उसके माध्यम से अपने पाठकों को कोई ने कोई संदेश देना चाहता है चरित्रनाई के समकालिन जीवन के समाजिक, राजनितिक, धार्मिक, आर्थिक परिवेश में उसके विवित किया क्रापो के मुल्यांकन का लक्ष यही होता है कि जो पाठक अपने यूग की स्थित्यों के साथ तोड़ना करते हुए स्वैम भी उन संघष्चों से जूजने की शक्ति परदान करें तो यह क्या था महत्त्यों अब आता है फिप्थ पॉइंट कलात्मक अनवेशन कलात्मक अनवेशन एक सरंचनात्मक सहित्यक बिदा के रूप में जीवनी सहित्यों की अनिवारे हुवा कलात्मक अनवेशन है जीवनी स्थूल तत्त्यों का लेखा बहर नहीं है बड़कि यह चरित्र नाय के चरित्र का निर्मल दर्पण है इससे उन भंगी माओं तथा अभी प्रायो को प्रति बेंबित किया जाता है जो सीधे इस पार तत्यों से व्यक्त नहीं हो सकते तो यह क्या था इसके हमने जो अभी पढ़ा है इसके तत्तों पढ़ जीवनी व्यक्ति विशेश की जीवनी का ब्रितान्त है और योह यथार सत्त्य पर अधारित होता है तथा इसमें करपना के लिए कोई अवकाश नहीं रहता है जीवनी का चरित्तर ना कोई प्रसिद व्यक्ती होता है और उसकी महानता का वरनन करना ही जीवनीकार का प्रमुक उधेश्य होता है थर्ड आता है कि जीवनी नो तो प्रशन सामातर होती और नो ही केवल दोश पर दर्शन वह व्यक्ति विशेश की जीवन का तथा तथ्य निरूपन है इसमें गुंदोशों का सही निरूपन होता है फोर्ट आता है कि जीवनी कार के साथ व्यक्ति गत विचारों हे तू जीवनी में कोई स्थान नहीं होता है बलकि उसे अपने चरिक तरनाय का तथस्त निश्पक्ष रहकर वर्ण करना होता है तो यह क्या था जो हमने अभी पड़ा है जीवनी खतम हो गया है अब हम शुरू करते हैं आतम कथा आतम कथा क्या होती है कि आतम कथा शब्द आतम जमा कथा के मेल से बनता है जिसका आतम होता है अपने कथा अर्थार्ट कहानी आतम कथा में जीए हुए जीवन का भोगे वेक शणों का जेने हुए सुख दुखों का सच्चा लेखा जोखा आतम कथा लेखक अपने समगर जीवन के पुनरिक्षन के रूप में प्रस्तुत करता है आतमकथा स्वैम लिखी जाती है और जीवन जीवनी अन्य लेखक द्वारा जीवनी से आतमकथा अधिक प्रभावत पाधकता, रोचक और सत्य होती है कि तुन लेखक की दृष्टी से उतनी ही कछित तो यहां पर परिभाशा दी गई है डॉक्टर गोविन त्रिगुणायत के अनुसार आतमकथा लेखक के जीवन की दृबलताओ, सबलताओ, आधिका वह संतुलित और वेवस्ते चित्रण है जो उसके संपुण व्यक्तितों के निश्पक्ष उदगाटन में समर्थ होता है और डॉक्टर सिदनाथ पांडे के अनुसार आतमकथा लेखक के द्वारा लेखक के अपने बीते हुए जीवन का सिहावलोकन करने तथा व्यापक परिवेश में अपने जीवन के महतों को परदर्शित करने में समर्थ नहीं हो पाता है और इंसाइक्रोपीडिया परिटानिका में आतमकथा को इस परकार परिभाशत किया है कि आतमकथा व्यक्ति के जीए हुए जीवन का कोरा है जो सेम उसके द्वारा लिखा जाता है तो ये क्या था इसके हमने परिभाशा पड़ी है अब पढ़ते हैं इसका वर्गीकर तो आतमकथा का वर्गीकर तो समिक्षकों ने आतमकथा को प्राय तीन श्रीडियों में बांटा है पहला है धार्मिक बृति परदहान व्यक्तियों की आतमकथा है दूसरा राजनितिक बृति परदहान व्यक्तियों की आतमकथा है तीसरा कलाकार की जीवन की आतमकथा है तो प्रियों के अधार पर आतमकथा की निम्न भेद हो सकते हैं पहला आतमावी व्यक्ति मूलक आतमस विक्रिती मूलक आतम प्रशन सात्मक मूलक और आतम प्रशन सात्मक और फूर्थ है उप देशातमक तो तत्तो क्या धार पर आतम कथाओं का वर्गी करण इस परकार से है पहला चरित्र परदान आतम कथा दूसरा कथानक परदान आतम कथा परिवेश परदान आतम कथा चोथा है जीवन दर्शन परदान आतम कथा और पांचो है शैली परधान आतमकता तो ये और अब आता है इसका वरगी करण हो गया इसकी बिशेष्टा है तो इसकी बिशेष्टा क्या होती है कि पहला पॉइंट है कि आतमकता में जीवन की गुण और गुण दोनों का निश्पक्ष्ट चित्रन होता है और जो दिव सेक स्वैम का स्वाल लिखित इतिहास है फूर्थ है आतमकता में आतमत्वा की अविव्यक्ति में तटस्ता अत्यंत आवश्ट है और पांचो है इसमें मैं शैली का प्रियोग होता है और शिक्स है मैं लेखक इसमें लेखक अतीत वह वरत्मान दोनों का चित्रन कर सकता है तो समझेंगे आतमकता जीवनी में अंतर अब हम दोनों में अंतर समझेंगे कि अगर कई बार एक्जाम में इस तरह से कोश्चन आ जाता है कि आतमकता और जीवनी में अंतर पचाईए तो सबसे पहला पॉइंट है कि आतमकता आतमकत्य होता है अपने जीवन की घटना और अप लकि जीवनी में लेखक किसी दूसरे के व्यक्तिक जीवन का वरनन होता है, वहां जीवनी नायक का व्यक्तितों परधान होता है। आतम-कथा और जीवनी दोनों का ही संबंद किसी सोब विख्यात महापुष के जीवन से होता है। फिफ्ट पॉइंट कि आतम-कथा स्वयम लिखी जाती है जबकि जीवनी दूसरे के द्वारा लिखी जाती है। सिक्स आता है जीमनी में किसी भी व्यक्ति विशेश के जीवन की घटनाओं का यथार्थ पर चित्रम होता है जबकि आतम कथा भी सत्य यथार्थ पर अधारित होता है अथा धोनों में कलपना के लिए अपकाश नहीं है अब आता है अब आता है नेक्स पोइंट आता है कि आतम कथा किसी भी व्यक्ति की हो सकती है जबकि जीवनी सुबिख्यात व्यक्ती की हो ही लिखी जाती है तो जो आतम कता होता है किसी भी व्यक्ति की हो सकती है और जो जीवनी होती हो सो बिख्यात व्यक्ति की ही लिखी जाती है एट आता है कि आतमकता और जीवनी में उदेश्य बिश्यक अंतर है कि शिरी अजीत कुमार का यहां पे कहना है कि आतमकता साहित्यों का उदेश्यों होता है आतम निर्मान, आतम परिक्षन या आतम समर्थन अतीत की समरितियों को पुनर जीवित करने का मोह या जटल बिश्यों के उल्जाओं में अपने आपको अनवेशित करने का सात्रुविक परियास एक दूसरा उदेशियों यह भी है कि लेखक के अनुबहों का लाव अन्य लोग उठा सके साथ ही करात्मक अविविक्ति पर्द मर्यादा तथा ख्याती में लाव उठाने की शुद व्यवसाइक इच्छा भी उसके सुरिजन उदेशियों हो सकता है और वहाई पर दूसरी और जीवनी जो होती है लेखक का उदेशियों होता है कि संबध व्यक्ति के प्रतिशद्दा आदर भाओं सोभाओं का समंधों का पर्तक्षिकर्ण तथा चरित्रनाय के जीवन बिचार आदी का परचार परसार आदी अब आता है नाइन पॉइंट आता है कि आतम कथाकार को जितना अपने बिच्य में ग्यान होता है उतना जीवनी कार को अपने चरित्रनाय के बिच्य में नहीं होता है ट्यानाता है जीवन के गुणदोशों को जितना उजागर जीवने कार कर सकता है उतना आत्मकथा कार नहीं कर सकता है और आत्मकथा में तो स्वेम अपने जीए भोगे जीवन यथार्थ का अंकन करना होता है तो मैंने इसमें अंतर भी आपको समझा दिया है आशा करती हूँ कि आपको समझ आ गया होगा थैंक यू